अब jayant chaudhary के नेता इधर उधर भाग रहे हैं, तो ये मान के चलिए कि jayant chaudhary ना खुद संभल पा रहे हैं ना नेताओं को संभाल पा रहे हैं। जो खुद पार्टी का ऐलान कर चुके हैं कि अन्य पार्टी में जा रहे हैं, अखिलेश का दामन छोड़ रहे हैं, बीजेपी के साथ जा रहे हैं, लेकिन खुद नहीं जा पा रहे और अपने नेताओं को नहीं संभाल पा रहे। यहाँ पर अगर jayant chaudhary के नेता इधर उधर भटक रहे हैं, उनकी बात नहीं सुन रहे, उनकी पार्टी में अंतरकलह चल रहा है, तो ये मान के चलिए कि वो अपनी पार्टी का गठन क्या करेंगे और बीजेपी में क्या जाएंगे।
नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9NEWS। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे खास प्रोग्राम चुनावी अखाड़ा 2024 में। रालोद प्रमुख jayant chaudhary की पार्टी क्या अब टूट जाएगी? जो मात्र भर 9 विधायक jayant chaudhary के पास हैं, क्या jayant chaudhary से अब वही बगावत कर जाएंगे? ये सवाल इसलिए उठ रहे हैं क्योंकि उत्तर प्रदेश में राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा देखने को मिल रही है और राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा में न सिर्फ akhileshyadav शामिल होते हुए नजर आए, बल्कि राहुल गांधी की यात्रा में रालोद प्रमुख jayant chaudhary के कई कार्यकर्ता भी शामिल नजर आए। यहाँ पर कई कार्यकर्ताओं ने राहुल गांधी को अपना भरपूर समर्थन दिया। यहाँ पर कई ऐसे जाट नेता भी नजर आए जो राहुल गांधी के हक में उनकी रैली में आवाज उठाते हुए भी दिखाई दिए। लेकिन jayant chaudhary ने जो फैसला लिया था कि मैं NDA की तरफ चला जाऊंगा तो यहाँ पर चुनाव जीतना काफी आसान हो जाएगा। जो jayant chaudhary ये सोच रहे थे कि कब तक samajwadiparty के साथ जुड़ा रहूंगा, samajwadiparty के साथ जुड़ा रहा तभी तो ये नतीजा निकला कि एक भी सीट में जीत नहीं पाया। samajwadiparty ने बेशक सीटों का ऑफर ज्यादा किया हो, लेकिन samajwadiparty के साथ रहकर jayant chaudhary चुनाव नहीं जीत पाते। इस बात का दावा खुद jayant chaudhary करते हुए नजर आए और NDA की तरफ बढ़ गए और ये दिखाने की कोशिश की कि NDA के साथ जुड़ना यानी कि जीत की कगार पर पहुंचना। लेकिन अब वही jayant chaudhary को खतरा सता रहा है। वही jayant chaudhary को जब खतरा सताता हुआ नजर आ रहा है तो अपने विधायकों के साथ मथुरा में एक बड़ी बैठक करते हुए भी नजर आते हैं और बड़ी बैठक के बाद वही फैसला निकलकर सामने आता है कि आखिरकार करना क्या चाहिए, क्या NDA के साथ सही है उनका फैसला जुड़ने का या फिर दोबारा samajwadiparty के साथ जुड़ जाना चाहिए। ये सवाल जो उठ रहे हैं, तमाम सवालों के जवाब देने के लिए मेरे सहयोगी आकाश मेरे साथ जुड़ चुके हैं। आकाश, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आकाश, सबसे पहला सवाल मेरा ये रहेगा और समझने की कोशिश करेंगे कि जो jayant chaudhary ने फैसला लिया था कि NDA में जाएंगे, लेकिन अभी तक आधिकारिक रूप से घोषणा नहीं की है। वहीं राहुल गांधी की यात्रा में रालोद प्रमुख jayant chaudhary के कई कार्यकर्ता शामिल नजर आते हैं। यहाँ पर jayant chaudhary अपने विधायकों के साथ मथुरा में बैठक करते हुए नजर आते हैं, लेकिन फैसला अभी तक नहीं हुआ है। तो क्या jayant chaudhary अभी से ही अपनी पार्टी को संभाल नहीं पा रहे और उनकी पार्टी टूटने की कगार पर पहुंचती हुई नजर आ रही है?
और वाकई में नाज़मीन, आप देखिए कि उत्तर प्रदेश की राजनीति इस वक्त सबसे ज़्यादा उलझी हुई नजर आ रही है बिहार के बाद। देखिए, यहाँ पर jayant chaudhary कहीं ना कहीं बीजेपी में जाने को लेकर अपनी बातें साफ कर रहे थे, क्योंकि उनके यहाँ पर, आ, पुरखों को यहाँ पर, आ, भारत रत्न दिया जाता है तो वो खुश होते हैं, इसके लिए बीजेपी का धन्यवाद देते हैं। और ये बड़ा कारण बताया जा रहा था कि इसीलिए वो भारत रत्न के चक्कर में, इसी से पुरस्कार के चक्कर में बीजेपी में जा रहे हैं। लेकिन आधिकारिक तौर पर अभी वो बीजेपी में गए हैं ये साबित नहीं हुआ। उन्होंने कहा बीजेपी ने मान लिया, बीजेपी दरवाजे सबके लिए खोल रही है, वही देखने को मिला, लेकिन आधिकारिक तौर पर नहीं। अब jayant chaudhary के नेता इधर उधर भाग रहे हैं, तो ये मान के चलिए कि jayant chaudhary ना खुद संभल पा रहे हैं ना नेताओं को संभाल पा रहे हैं। जो खुद पार्टी का ऐलान कर चुके हैं कि अन्य पार्टी में जा रहे हैं, अखिलेश का दामन छोड़ रहे हैं, बीजेपी के साथ जा रहे हैं, लेकिन खुद नहीं जा पा रहे और अपने नेताओं को नहीं संभाल पा रहे। तो ये समझने की ज़रूरत है कि अब उत्तर प्रदेश में लगातार जो पार्टियां हैं वो आपस में टूट रही है, यानी कि एक पार्टी से अपना खुद का नाता तोड़ रहे हैं लेकिन अपनी पार्टी की ही अंतरकलेश में फंस रहे हैं, उनके नेता उनकी बातें नहीं सुन रहे हैं। तो सोचिए ऐसे में उत्तर प्रदेश की राजनीति किस तरफ रुख लेगी। akhileshyadav कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है कि jayant chaudhary के नेताओं को अपनी तरफ कर लीजिए। देखिए, अगर अखिलेश की बात की जाए तो अखिलेश यहाँ पर jayant chaudhary से कुछ बड़ा लाभ नहीं, उनके विधायक दलों से बड़ा लाभ है, क्योंकि एक एक विधायक से उनका एक एक यहाँ पर वोट निकल कर आएगा, तो इसमें akhileshyadav कहीं ना कहीं पूरी अपनी, अ, जो है रणनीति लगा सकते हैं। लेकिन यहाँ पर jayant chaudhary अगर अलग भी हुए हैं तो उनको फर्क नहीं पड़ेगा। सम्राट, अगर आप वहीं बात कीजिए यहाँ पर स्वामी प्रसाद मौर्य की, स्वामी प्रसाद मौर्य भी अलग होने की बातें कर रहे हैं, अलग पार्टी बना रहे हैं, लेकिन यहाँ पर अखिलेश को सिर्फ एक व्यक्ति से दिक्कत नहीं, उनके पार्टी में जो लोग हैं उनसे दिक्कत है। अगर वो एक साथ अलग होते वो उनका साथ नहीं देते तो दिक्कत है। यहाँ पर अगर jayant chaudhary के नेता इधर उधर भटक रहे हैं, उनकी बात नहीं सुन रहे, उनकी पार्टी में अंतरकलह चल रहा है, तो ये मान के चलिए कि वो अपनी पार्टी का गठन क्या करेंगे और बीजेपी में क्या जाएंगे। और जाहिर तौर पर अगर वो बीजेपी में स्पष्ट रूप से चले जाते हैं तो बीजेपी jayant chaudhary का अच्छे से इस्तेमाल करेगी, क्योंकि बीजेपी के अंदर जितने भी नेता दूसरी पार्टी से गए वो इस्तेमाल ही तो हो रहे हैं। आप सिंधिया का बड़ा ऑप्शन ले लीजिए, सिंधिया भी गए थे मुख्यमंत्री बनने के लिए, अब तक मुख्यमंत्री बन पाए क्या? यहाँ पर कमलनाथ के अटकलें चल रही थी, अगर कमलनाथ यहाँ पर जाते तो भी मुझे मुख्यमंत्री लगता है मुख्यमंत्री ना बनते, क्योंकि बीजेपी को जो करना है वो बीजेपी को पता है। लोकसभा चुनाव से पहले बीजेपी ने सारे दरवाजे खोल दिए कि आप आइए, आपका स्वागत है, क्योंकि आप आएंगे तो अपने साथ अपना वोट बैंक लेके आएंगे जो बीजेपी को चाहिए। और लोकसभा चुनाव के लिए बीजेपी फूंक फूंक के कदम ही रख रही है, हर एक नेता को अपने साथ ला रही है, जिससे उसे उम्मीद है कि यहाँ पर वोट मिल सकता है। उत्तर प्रदेश की अगर बात करें तो मायावती साथ आ नहीं रही, akhileshyadav उनके खिलाफ लगातार रणनीतियां बना रहे हैं और यहाँ पर इंडिया गठबंधन भी अपनी रणनीतियां बना रहा है। उत्तर प्रदेश में अगर वोट चाहिए तो ऐसे नेताओं को अपनी ओर करना जरूरी है और jayant chaudhary एक ऐसा चेहरा है जो ऐसा वोट ला सकते हैं। तो कहीं ना कहीं बीजेपी jayant chaudhary को अपनी तरफ लाना चाह रही है और jayant chaudhary खुद नहीं समझ रहे उनको करना क्या।
जी बिल्कुल, यहाँ पर jayant chaudhary वाकई समझ नहीं पा रहे हैं। जब भी तो यहाँ पर जाट के कुछ समुदाय के लोग ये कहते हुए नजर आते हैं कि जो जाट झुक जाता है, जो खाट टूट जाती है, वो किसी काम की नहीं रहती है। और ये कहीं ना कहीं जम्मू कश्मीर के पूर्व राज्यपाल सत्यपाल मलिक ने भी यही शब्द jayant chaudhary को लेकर कहे थे। अब वो साबित भी हो रहा है, क्योंकि राज्यसभा का चुनाव है पहले, लोकसभा चुनाव से पहले, और राज्यसभा चुनाव के लिए भारतीय जनता पार्टी को भी विधायकों की जरूरत पड़ेगी। अपने आठ यहाँ पर प्रत्याशियों को जिताने के लिए। वहीं samajwadiparty को भी जरूरत पड़ेगी। लेकिन आकाश, यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि विधायकों का ही खेल जो सारा नजर आता है, इस खेल में लगभग राज्यसभा का चुनाव जीतने के लिए भारतीय जनता पार्टी को लगभग नौ विधायकों की जरूरत पड़ेगी जो राज्यसभा में वोट देते हुए नजर आए। और jayant chaudhary के पास कुल मिलाकर नौ विधायक तो हैं ही, इसलिए भारतीय जनता पार्टी ज्यादा कोशिश कर रही है कि NDA के साथ jayant chaudhary जुड़ जाए। लेकिन jayant chaudhary के जो चार विधायक हैं वो samajwadiparty के विधायक हैं, लेकिन जब गठबंधन हुआ तो उन्हें रालोद की तरफ भेज दिया जाता है, उनके चिन्ह पर चुनाव लड़ते हुए नजर आते हैं। ये भी कहा जा रहा है कि राज्यसभा में ये चार विधायक पलटी मार सकते हैं, यानी कि jayant chaudhary को झटका दे सकते हैं, samajwadiparty का समर्थन कर सकते हैं। अगर ऐसा होता है तो क्या jayant chaudhary के पास क्या रास्ता रह जाएगा? क्या भारतीय जनता पार्टी में फिर भी रहने की कोशिश करेंगे या फिर samajwadiparty में जाने की कोशिश करेंगे?
और देखिए नाजमीन, अगर jayant chaudhary ऐसा करते हैं तो उनके पास ऑप्शन नहीं बचता, क्योंकि आप ताज़ा ताज़ा अपनी पार्टी को पीठ दिखाकर भाग रहे हो और बीजेपी में जा रहे हो, और ऐसे में बीजेपी में अगर आपका मन नहीं लगता या बीजेपी में आपका तालमेल नहीं बैठता तो आप अपनी दोबारा पार्टी में कैसे आ सकते हैं। भले jayant chaudhary यहाँ पर आए, पर मुझे नहीं लगता कि akhileshyadav वापस लेंगे, क्योंकि देखिए akhileshyadav के पास भले ही विधायक दलों की कमी हो, उत्तर प्रदेश में उनका कुनबा कमजोर हो, लेकिन akhileshyadav जो बोले हैं वो कर रहे हैं लगातार, वो देखने को उत्तर प्रदेश में मिल रहा है। akhileshyadav ने यह भी कहा था कि मायावती को प्रधानमंत्री बनाएंगे, उन्होंने सपना देखा था, मायावती को लेकर तमाम बातें कही, लेकिन वो होता नजर नहीं आया, मायावती अलग उतर गई। तो कहीं ना कहीं jayant chaudhary यहाँ पर बीजेपी के साथ अगर जाते हैं तो अभी रुकेंगे। देखिए राज्यसभा की बात नहीं है, विधानसभा की भी बात। उत्तर प्रदेश में अगर कमान संभालनी आगे आकर तो बीजेपी का साथ जरूरी है, चाहे वो बिहार की राजनीति हो चाहे उत्तर प्रदेश की हो। मुख्यमंत्री बनना है तो बीजेपी को साधना पड़ेगा, क्योंकि सारे राज्यों में इस वक्त बीजेपी छाई हुई है। ऐसे में अगर jayant chaudhary बीजेपी का दामन पकड़ते हैं और फिर छोड़ के अखिलेश के पास आते हैं तो इससे दो खतरे हैं। एक तो jayant chaudhary के पास जो उम्मीदें थी, जो मौका था अखिलेश के साथ रह के, वो भी खत्म होगा, अखिलेश उनको उतना बड़ा मौका नहीं देंगे। और यही अभी बातें भी चल रही हैं। आप देखिए कि यहाँ पर जया बच्चन को मौके दिए जा रहे हैं, आलोक को दिए जा रहे हैं, यहाँ पर उन नेताओं को मौके नहीं दिए जा रहे। तो अखिलेश कहीं ना कहीं बात जानते हैं कि मुझे किन नेताओं को मौका देना है, और ऐसे में jayant chaudhary के पास अभी फिलहाल मौका था। अगर आप देखें, अगर अखिलेश के साथ जुड़े रहते, विधायक दल है, अखिलेश चाहते भी यही है कि विधायक दल रहेगा, राज्यसभा में हमारी सरकार बन जाएगी, तो कहीं ना कहीं अगर यहाँ पर jayant chaudhary अखिलेश को छोड़ के बीजेपी में जाते हैं और बीजेपी वाले उनको एक्सेप्ट नहीं करते या राज्यसभा चुनाव के बाद सरकार बना लेते हैं, विधानसभा चुनाव से पहले हटा देते हैं, तो कहीं ना कहीं ये jayant chaudhary के लिए बड़ी मुसीबत होगी, क्योंकि jayant chaudhary खुद नहीं समझ पाएंगे कि अब करना क्या है, अखिलेश के साथ जाएं या बीजेपी के साथ जाएं। jayant chaudhary वही नहीं समझ पा रहे जो राजनीति है बीजेपी की, शायद उससे परे हो पा रहे हैं। बीजेपी की राजनीति साफ तौर पर आप किसी भी राज्य में देखिए तो उन नेताओं को साधना है जो वोट बैंक ला सके। और लोकसभा चुनाव के लिए आप सोचिए उन नेताओं को पद से हटा दिया गया जो यहाँ पर आ, उनके लिए एक बेहतर साबित हो रहे थे, जो उनके लिए सबसे बेहतर नेता थे। आप राजस्थान की बात करिए, वहाँ पर उनको आ, कहीं ना कहीं वसुंधरा राजे को दरकिनार किया गया, मध्य प्रदेश में शिवराज को दरकिनार किया गया। तो जब अपने नेताओं को दरकिनार कर सकते हैं तो आप तो किसी और पार्टी से आ रहे हैं और कुछ वक्त के लिए आ रहे हैं, तो मुझे नहीं लगता कि बीजेपी इतना बड़ा वर्चस्व जो है jayant chaudhary को दे पाएगी।
जी बिल्कुल, यहाँ पर एक और बात सामने भी आती है कि 26 फरवरी को मुलाकात योगी आदित्यनाथ से लखनऊ में jayant chaudhary की होती हुई नजर आएगी। अब ये मुलाकात क्या यहाँ पर सुचारू रूप से सही तरीके से jayant chaudhary के हक में आएगी? मुलाकात के बाद क्या jayant chaudhary मीडिया के सामने ऐलान करते हुए नजर आएंगे? ये सवाल अभी भी बना हुआ है। लेकिन ये जरूर कहावत यहाँ पर jayant chaudhary पर सही बैठती है कि वो ना तो घर के हैं ना घाट के हैं। अब देखना होगा कि उनका फैसला क्या उन पर भारी पड़ता हुआ नजर आएगा, क्या उनके विधायक उनका पाला छोड़ते हुए नजर आएंगे। इस मुद्दे को लेकर आपकी क्या राय बनती है कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। देखते रहे SPN9news। धन्यवाद।